हेलो फ्रेंड्स, आज थ्योरी ऑफ कंपटीशन में एक प्रॉब्लम है जो स्टूडेंट के द्वारा भेजा गया है। इसमें थोड़ा सा हमने मॉडिफिकेशन किया है, लेकिन उस मॉडिफिकेशन का बहुत मतलब नहीं है कि construct D F A that accepts the following language. Language उन्होंने बताया है L to X belongs to A B C. हमारे पास जो इनपुट स्ट्रिंग है वो ए बी सी है, उन्होंने जीरो वन टू करके दिया था या वन टू थ्री दिया था, तो कुछ भी आप बदल सकते हैं उसको। Such that X begin and end with different symbol, end with different symbol. यही क्वेश्चन था। अब इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन ढूंढने की हम कोशिश करते हैं। देखिए, कोई भी लैंग्वेज हो आपके पास एग्जामिनेशन में चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले उस लैंग्वेज को आप टेबुलेट कीजिए। अब यहाँ पर अगर हम x की बात करें तो x में हमारे पास तीन सिंबल हैं और उनका कहना है कि जिस भी सिंबल से आप स्टार्ट करेंगे एंड उससे नहीं करेंगे। टू बी क्लियर, तो हमारा लैंग्वेज में क्या हो सकता है, ए सिंगल ए तो आएगा नहीं, क्योंकि स्टार्ट और एंड सेम सिंबल से नहीं करना है, इसलिए सबसे छोटा स्ट्रिंग जो बनेगा वो हो सकता है ए बी, ए सी, ये हो सकता है। टू लेंथ स्ट्रिंग अगर दूसरा और देखें हम तो बी ए, बी सी या सी ए, सी बी, यही स्ट्रिंग बनेगी हमारे पास। हमने जिससे स्टार्ट किया उससे एंड नहीं किया, किसी दूसरे से एंड कर रहे हैं, तो सबसे छोटा स्ट्रिंग ये हमारे लैंग्वेज का होगा। अब इस लैंग्वेज में और डिटेल वो नहीं बोल रहे हैं कि इसका लेंथ क्या हो, मतलब थ्री लेंथ स्ट्रिंग भी बन सकता है, A B B, A C C, ए बी सी। स्वाभाविक है कि लैंग्वेज इनफाइनाइट है, ये लैंग्वेज फाइनाइट नहीं है, लेकिन इसके लिए हमको मशीन डिज़ाइन करना है, फाइनाइट ऑटोमेटा बनाना है। तो हमारा मशीन कैसा होगा इसके विषय में सबसे पहले ज़रा विचार करें। सबसे सिंपल तरीका ये है कि आप सबसे छोटे स्ट्रिंग के लिए पहले मशीन बनाइए। अब इन छोटे स्ट्रिंग के लिए ज़रा मशीन बना के हम देखने की कोशिश करते हैं। सबसे छोटा स्ट्रिंग हमारा एस not starting state है, इनिशियल स्टेट है। हमको दो स्ट्रिंग चाहिए, तो सबसे पहले हम ए ले लिए, हम एस वन पर चले गए और बी ले करके हम चले गए एस टू पर, और ये हमारा फाइनल स्टेट होने वाला है। इसमें तो हमें कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि ये स्ट्रिंग हमारा एक्सेप्ट होगा। क्या होगा जब हम ए सी की बात करें, तो ए सी के केस में ए तो रहेगा, हम यहाँ से एक दूसरे स्ट्रिंग की बात कर लेते हैं, वो भी हमारा फाइनल स्टेट होने जा रहा है, एस थ्री, और यहाँ मूव करेंगे सी से। अब कुछ ज़्यादा हम विचार नहीं करेंगे, मिनिमाइजेशन की बात भी नहीं करेंगे, जो हमारा रिक्वायरमेंट है उसके अनुरूप हम चल रहे हैं। तो इन दोनों के लिए तो हमने एक्सेप्ट कर लिया। ए सी एस थ्री स्टेट पर जाएंगे, फाइनल स्टेट है, एक्सेप्ट होगा। ए बी में एस टू पर जाएंगे, फाइनल स्टेट है, एक्सेप्ट होगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन क्या होगा जब बी होगा तो आप जरा सा देखें, अगर बी है तो हम इधर मूव कर जाते हैं, एक नए स्टेट पर चले जाते हैं, और यहाँ पर हम आ गए एस थ्री के बाद एस फोर स्टेट पर। लेकिन बी के बाद ए भी आ सकता है, सी भी आ सकता है। तो बी के बाद हम अगर हम सी आता है तो एक दूसरे स्टेट पर जाते हैं, ये भी हमारा फाइनल स्टेट होगा, हर स्टेट हो जाएगा एस फाइव। अगर बी के बाद ए आता है तो फिर हम नए स्टेट पर जाएंगे, ये स्टेट हमारा एस सिक्स होगा।
अगर सी वाले स्टेट को हम देखें तो सी में हम दूसरे स्टेट की तरफ बढ़ेंगे। ये हमारा एस सेवन स्टेट होगा। सी बी की बात करें तो सी के बाद ए भी आ सकता है, बी भी आ सकता है। यहाँ पर अगर ए आए तो यहाँ एक अलग स्टेट पर हम चले जाते हैं, एस एट की बात कर लेते हैं। अगर यहाँ पर बी आए तो फिर एक स्टेट पर जाएंगे, फिर फाइनल स्टेट होगा हमारा एस नाइन। इनके लिए हमने मशीन बना लिया। हमारे पास छः फाइनल स्टेट हुए। अभी कोई चिंता की बात नहीं है, इसको और मिनिमाइज भी हम कर सकते हैं, लेकिन अभी हमने स्केलेटन तैयार किया है और इस लैंग्वेज के लिए हमने बना लिया। एस आने के बाद अगर हम इसके टेबुलेशन की बात करें तो ए बी, अब चूंकि ए के बाद बी आ चुका है तो उसके बाद हमारे पास बी के बाद कुछ भी वैल्यू आए, कितना हूँ बी आए हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हम फाइनल स्टेट पर रहेंगे। अगर कायदे से कहा जाए तो बी के बाद ए से तो अंत नहीं करेंगे हम, बी के बाद सी आए तब भी कोई दिक्कत नहीं है, बी आए तब भी कोई दिक्कत नहीं है। बात समझ में आ रही है? यहाँ पर ए के बाद सी आया है, इसके बाद हमारे पास सी आए बी आए कोई फर्क नहीं पड़ता, हम तो फाइनल स्टेट में, ए के बाद हम अपने फाइनल स्टेट पर हैं, वहाँ जो भी चाहे आ सकता है। क्या होगा जब एस थ्री स्टेट पर या एस वन स्टेट पर ए आ जाए? ए आ जाए तो क्या हम यहाँ पर लूप कर सकते हैं? ए के बाद कितना हूँ ए आए, ये हमारा फाइनल स्टेट तो है नहीं। जब तक बी या सी नहीं आएगा हम फाइनल स्टेट पर नहीं जाएंगे। और एक बार बी और सी पर आ गए, अगर इनके पास ए आ जाए तो क्या डेड स्टेट पर हम जाएंगे? नहीं, हम ऐसी गलती नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि उसके बाद फिर हो सकता है बी आ जाए। तो ऐसी स्थिति में क्या हम ऐसा कर सकते हैं कि ए आए तो हम वापस लौट आए अपने एस वन स्टेट पर, और वही काम यहाँ भी कर लेंगे।
बात समझ में आ रही है? तो कुछ इसी तरह की स्थिति यहाँ भी आएगी। तो अगर हमारे पास बी आता है हमें कोई दिक्कत नहीं है, और यहाँ पर यदि सी के बाद ए आए, सी आए, ए, ए की बात तो यहाँ तो हाँ बी से हम चले हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ए भी आ सकता है। और यदि बी आए तो हम वापस लौट आएंगे, यहाँ से बी आए हम वापस लौट आएंगे, और यहाँ पर ए सी कुछ भी आता रहे कोई फर्क नहीं पड़ता हमें। अब अगर यहाँ की बात करें, सी से अगर स्टार्ट किए हैं तो सी तो नहीं आना चाहिए, मतलब यदि फाइनल स्टेट में सी आएगा तो निश्चित रूप से हम वापस लौटेंगे। यहाँ पर चाहे जितना सी आए कोई फ़र्क नहीं पड़ता, यहाँ पर सी आएगा हम वापस लौटेंगे। लेकिन अगर इस स्टेट पर बी या ए आए तो हमें कोई आपत्ति नहीं है, यहाँ पर ए या बी कितना हुआ है हमें कोई आपत्ति नहीं है। अब हमारा मशीन थोड़ा कॉम्प्लेक्स हो रहा है, लेकिन लॉजिक अगर आप समझ जाएंगे तो ये काम बहुत आसान है। अब आप ज़रा सा देखिए कि स्टार्ट हमने किया, ए आया, यहाँ पर गए, कितना हूँ ए आए, हमें अगर सी मिलेगा तो फाइनल स्टेट में चले जाएंगे। सी के बाद जितना भी सी या बी आए हमको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यदि ए आता है तो ऐसी संभावना है कि उसके बाद फिर से सी आ सकता है, फिर से बी आ सकता है, और हमको तो एंड पॉइंट देखना है, बिगिन एंड एंड की बात है। तो अगर ए से स्टार्ट हो गया तो फाइनल स्टेट में ए नहीं होना चाहिए। बी से स्टार्ट किए तो फाइनल स्टेट में हम बी नहीं लेके आएंगे, ए या सी से वो फाइनल स्टेट में मशीन हॉल्ट करना चाहिए। अगर सी की बात करें तो हम सी में नहीं रुकेंगे, हम फाइनल स्टेट में ए या बी पर रुकेंगे। तो ये जो व्यवस्था है ये हमारा मशीन कंप्लीट हो गया। अब हर स्टेज पर आप देखिए, यहाँ पर ए बी सी के लिए देखिए D F A complete machine है, ये ध्यान में रखना होगा। ऐसा नहीं है कि आप किसी भी जगह पर किसी सिंबल के लिए ट्रांजिशन लिखे ही नहीं, ट्रांजिशन तो आपको लिखना पड़ेगा। आपको इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा कि हमको कहाँ मूव करना है। ये लॉजिक आपके पास क्लियर होना चाहिए। अगर लॉजिक एक के लिए क्लियर है तो दूसरे के लिए भी बना सकते हैं, तीसरे के लिए बना सकते हैं। अब क्या यहाँ पर ए बी सी के बाद हम डी बना लेते तो हमारा काम नहीं होता क्या? आसानी से किया जा सकता है।
अंतर यही है कि ज़्यादा अगर सिंबल होंगे तो हमारा मशीन कॉम्प्लेक्स होता चला जाएगा और इतना कॉम्प्लेक्स हो जाएगा कि बाद में हमें उसको संभालने में दिक्कत होगी। और डीएफए हमेशा ध्यान में रखेंगे, डीएफए कंप्लीट मशीन है, पीडीए कंप्लीट मशीन नहीं है, ट्यूरिंग मशीन कंप्लीट मशीन नहीं है। वो इतने कॉम्प्लेक्स तरीके से लिखे जाते हैं। आप डीएफए में देखें इस तरह की कॉम्प्लेक्सिटी होगी तो अभी आपको एक एक स्टेट पर सारे स्ट्रिंग के लिए, सारे स्ट्रिंग के लिए आपको मूव दिखाना पड़ेगा। अब एक बार अगर मशीन बन जाए तो फिर मिनिमाइज भी किया जा सकता है। अब जरा गौर से देखें, अगर हम इसी मशीन की बात करें, थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करना चाहेंगे और देखते हैं क्या होता है। इसी सिंबल की हम बात करें, पहले एक बार स्केलेटन आप तैयार कर लेंगे तब फिर मिनिमाइजेशन के विषय में सोचेंगे। क्या ऐसा हो सकता है कि जब यहाँ पर बी आया, यहाँ पर सी में हमने मूव किया, तो सी आने के बाद इस फाइनल स्टेट पर हम मूव कर जाएं, और यहाँ पर बी आने के बाद भी हम इस फाइनल स्टेट पर मूव कर जाएं। और यहाँ यदि बी आए तो, तो हम लूप कर लें, यहाँ अगर सी आए तो हम लूप कर लें, ये भी तरीका। तो आप इस तरह से अलग-अलग ए सी के लिए मूव लिखें, या हम जानते हैं कि सी के बाद एस थ्री पर जा रहे हैं तो यहाँ भी सी आएगा तो एस थ्री पर चले जाएंगे। बी के लिए हमने स्टेट चेंज किया है तो एस थ्री पर भी बी आने पर एस टू पर चले जाएंगे। उसके बाद जितना भी बी आता रहे यहीं पे रहेंगे। मतलब अब ये सी से एंड होगा, ये बी से एंड होगा। उसी तरह यहाँ भी कर सकते हैं, उसी तरह यहाँ भी कर सकते हैं, और यही काम यहाँ भी किया जा सकता है ए और सी के लिए, वही काम यहाँ भी किया जा सकता है। तो ये व्यवस्था आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस तरह से मूव लेते हैं, कैसे मैनेज करते हैं। केवल हमको लॉजिक समझ में आनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर ये बात कभी ये सवाल में नहीं कहता है कि हमारे स्ट्रिंग का लेंथ क्या होगा, लेंथ काउंट नहीं करना है। एस इतना बड़ा भी A A A B B B C C C A B C, Begin and end with different symbol है, ये सारे मूव हो सकते हैं। अब ये तो स्ट्रिंग एक्सेप्टेबल है, हम तो रिजेक्ट सिर्फ उसको करेंगे कि अगर वो ए से एंड हो, तो ए से अगर स्टार्ट होता है तो ए से एंड नहीं होना चाहिए। बी से स्टार्ट हो रहा है तो यहाँ पर कुछ भी आप दे सकते हैं। आप ऐसे लिख सकते हैं कि A B star C star A, और ये रिजेक्ट करना है, ये ध्यान में रखेंगे आप। अगर बी से स्टार्ट करें तो A star C star and B, इस तरह के स्ट्रिंग को हमको एक्सेप्ट नहीं करना, रिजेक्ट करना, बाकी सारे एक्सेप्ट होंगे। तो हमें लगता है कि बेसिक लॉजिक आपको मिल गया होगा। आप इस तरह से सर्किट को डिज़ाइन कर सकते हैं। आपके पास लॉजिक क्लियर होना चाहिए। लॉजिक क्लियर है, मशीन डिज़ाइन करना बहुत आसान है। और सबसे आसान तरीका ये है कि सबसे छोटे स्ट्रिंग को पहले टेबुलेट कीजिए आप। हमारा जो भी लैंग्वेज है उसका सबसे छोटा स्ट्रिंग क्या है, अगर उस छोटे से स्ट्रिंग को आप एक्सेप्ट कर पाने में सक्षम हैं तो मशीन का स्केलेटन तो तैयार हो गया। अब उसको कंप्लीट करना है तो कंप्लीट हर मूव के लिए आप देखिए कि हमें कहाँ जाना है। और ये तो बहुत सिंपल सा लैंग्वेज है जिसको आसानी से मशीन में एक्सेप्ट किया जा सकता है, क्योंकि कंडीशन तो कोई ज़्यादा इनका है नहीं, इनका केवल स्टार्टिंग और एंड वाले स्टेट की बात करते हैं। तो इस तरह से आप, हम आशा रखते हैं कि आप को समझ में आई होगी। फिर भी अगर कोई प्रॉब्लम है, समझ में नहीं आ रहा है, तो आप हमें कमेंट करेंगे, लिखेंगे, व्हाट्सएप पर मैसेज भेजेंगे और जो भी प्रॉब्लम होगा उसका सॉल्यूशन हम लोग खोजने की कोशिश करेंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।